भाई परांठे खाने हैं तो चलो मूलचंद। जी हाँ, मूलचंद के परांठे खाने आज मैं आ गया हूँ। मैंने मंगवाया है आलू का पराठा और गोभी का पराठा। आपको बता दूं कि शाहरुख खान भी अपने शुरुआती दिनों में जब जो दिल्ली में पढ़ाई करते थे, दिल्ली में रहते थे, तब वो यहाँ पर आते थे पराठे खाने के लिए। उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में बताया है कि वो अक्सर आते थे मूलचंद के पराठे खाने में। दिल्ली मूलचंद मेट्रो के बिल्कुल नीचे पड़ता है ये मूलचंद, और 1975 से है ये। एक बार मैंने पहले खाए हुए हैं, लेकिन अब एक बार फिर टेस्ट करके देखता हूँ कि कैसे हैं इनके पराठे। मैंने मंगाया है आलू पराठा और गोभी पराठा। बता दूं आपको, आलू पराठे का प्राइस है 45 रुपये, गोभी पराठे का इनका प्राइस है 60 रुपये, मतलब 45 और 60। और चाय दी है, चाय कुल्हड़ में दी है 30 रुपये की, और वैसे लेते हैं आप कप के अंदर तो वो है सिर्फ और सिर्फ 20 रुपये की। साथ में इन्होंने प्याज चटनी दी है और साथ में हरी मिर्च का थोड़ा अचार लग रहा है, जो कि ठीक ठाक लग रहा है खाने में। आपको जल्दी से बता देता हूँ कैसा है पराठा इनका। आपने मूलचंद का कौन सा पराठा खाया है, जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए। ये है गोभी पराठा। गोभी की स्टफिंग देखो पहले सौरभ, वाह स्टफिंग तो ज़बरदस्त है। गर्मा गर्म पराठा है ये, 60 रुपये का ये है। लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि ये मूलचंद पर तंदूरी पराठे मिलते हैं, मतलब तंदूर वाले, तो ऐसा नहीं है। मूलचंद जो है वो पराठे सिर्फ तवे पर सेक कर बनाते हैं। 1975 से ये दुकान है। पहले उन्होंने छोटी सी दुकान खरीदी थी, उसके बाद मतलब छोटा सा इन्होंने कार्ट था इनका, और उसके बाद इन्होंने बड़ा काम कर लिया अपना। दिल्ली में रहने वाले लोग अक्सर यहाँ पर पराठे खाते हैं। मैं देख के बताता, खा के बताता हूँ कैसे। देख तो लिया आपने। ये भैया ये पराठा है, मक्खन भी है साथ में। पहले चटनी लगाऊंगा, ये देखिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, मैं बोलूँगा कि यम्मी है, इससे अच्छा मैंने पराठा नहीं खाया तो सबसे बड़ा झूठ होगा। प्याज चटनी में दम है। मक्खन लगा के एक बार खा के देखता हूँ, क्या पता और थोड़ा टेस्ट आए। वाह, ये मक्खन साथ में देते हैं, ये देखिए, वाह भाई वाह, मक्खन लगेगा साथ में गोभी के पराठे के। ये मैंने मक्खन लगाया और ये मैंने खाया गोभी का पराठा मूलचंद वाला।
मक्खन के साथ थोड़ा टेस्ट बढ़ गया, लेकिन मैं अभी भी कहूँगा कि बहुत ज़्यादा मुझे अच्छा नहीं लगा। अब आते हैं आलू के पराठे की तरफ। इसको मैं पहले ही मक्खन लगा लेता हूँ इसमें। ये देखिए, वाह। मैं एक बार पहले भी आ चुका हूँ यहाँ पे, 4-5 साल पहले की बात है, लंच करने आया था, लेकिन तब भी मुझे बहुत खास नहीं लगे थे मूलचंद के पराठे। अब देखते हैं आलू की स्टफिंग। देखो पहले सौरभ दिखाओ, स्टफिंग के मामले में ठीक ठाक है, प्राइस भी मुझे बहुत ज़्यादा नहीं लगा। ये देखिए, ये मैंने थोड़ा आलू का पराठा और ये भैया, अच्छा इन्होंने मसाला भी लगाया हुआ कुछ ऊपर से, देखो ये मैंने खाया आलू का पराठा। आलू का पराठा गोभी के पराठे से बहुत अच्छा है। यहाँ पर लगभग 40-50 तरह के पराठे हैं। आपको बता दूं, प्लेन पराठा, आलू पराठा, आलू प्याज पराठा, आलू मटर पराठा, प्याज पराठा, मिक्स पराठा, दाल पराठा, सोया पराठा, गोभी पराठा, मटर पराठा, पनीर पराठा, पनीर प्याज पराठा, बहुत तरह के पराठे हैं यहाँ पे। एग पराठा भी है, नॉनवेज पराठा भी है, थाली भी है यहाँ पर। पराठे के साथ दाल और छोले मिलते हैं, रायता मिलता है। 150 रुपये की थाली मिलती है और मैक्सिमम थाली है 200 रुपये की। तो मूलचंद के पराठे खा रहा हूँ आज मैं। 1975 से इनकी ये शॉप है मूलचंद। शुरुआत बड़ी छोटे से कार्ट से की थी, लेकिन आज बहुत बड़ी बहुत शॉप है। और यहाँ पे सीटिंग भी है, देख लीजिए बिहार सौरभ। कुल्हड़ वाली चाय है 30 रुपये की, जो अच्छी है वाकई में, लेकिन कुल्हड़ में चाय बड़ी जल्दी ठंडी हो जाती है और सर्दी का मौसम वैसे ही है। तो दोस्तों, अगर मूलचंद मेट्रो के आसपास हैं, दिल्ली में हैं, तो एक बार आकर मूलचंद पर पराठा ही खा सकते हैं। लेकिन मैं ये बोलूँ कि घर से स्पेशली निकलिए, मूलचंद आइए, पराठे खाइए, तो मैं ऐसा कतई नहीं कहूँगा, क्योंकि मुझे ज़्यादा अच्छे नहीं लगे हैं पराठे। गोभी का पराठा एकदम टेस्टलेस था, आलू का पराठा फिर भी बेटर लगा। इससे और अच्छे ऑप्शन दिल्ली में आपको बहुत जगह मिलेंगे, मैं आपको बताऊंगा कहाँ मिलेंगे। लेकिन मूलचंद पर स्पेशली गुड़गांव से आना या नोएडा से आना या गाज़ियाबाद से आना या वैशाली से, कौशाम्बी से आना वर्थ नहीं है। और बताइए कहाँ कहाँ वीडियो आप देखना चाहते हैं, जल्दी से मुझे कमेंट करके बता दीजिए कैसे वीडियो आप देखना चाहते हैं हमारे लिए। अगर यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है, यूट्यूब पर सब्सक्राइब कीजिए जाके, फेसबुक पर लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और देखते रहिए khichdi the food channel.